Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching CNRI. आइए अब इसको सॉल्व करते हैं। कह रहा है which, sorry, for which one of the following properties of halogens the sequence F greater than C L greater than B R greater than I holds good. मतलब कि ये sequence जो होगा इनमें से किस प्रॉपर्टी के लिए सबसे अच्छा होगा। बात समझिए ना, F greater than C L greater than B R greater than I. तो जैसे मैंने आपको ये sequence दिया, आपके तुरंत माइंड में एक कॉन्सेप्ट आ गया कि सर ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होगा उसके लिए सबसे अच्छा होगा। बात समझ में आई ना। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपके पास ऑप्शन में भी है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होगा यहाँ पर आपके दिमाग में एक करेक्ट ऑर्डर घूम जाएगा। बट अब समस्या ये है कि बॉइलिंग पॉइंट भी दिया है, electron affinity भी दिया है, एटॉमिक रेडियस भी दिया है, तो क्या इनके लिए भी हो सकता है क्या? लेकिन सिंगल करेक्ट का है, इसलिए आप जो सोच रहे हैं वही करेक्ट होगा, यानी कि ये जो होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला जो है ये सही हो जाएगा, ठीक है ना। आपको याद आ रहा है कि फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होती है वो 4.0 होती है, क्लोरीन की जो होती है वो 3.2 होती है, ब्रोमीन की जो होती है 2.8 होती है और आयोडीन की 2.5 होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इस तरह से जो है वो आप समझते हो कि भाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर होगा। बट अब हमको बॉइलिंग पॉइंट में electron affinity, एटॉमिक रेडियस, इनमें भी कंफ्यूजन है, तो उस चक्कर में हो सकता है कि हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को टिक ना करें, क्योंकि सोचे कि यार कहीं ऐसा तो नहीं, तो ये हो सकता है। तो देखिए मैं आपको एक बात बता दूं कि बॉइलिंग पॉइंट जो है, बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो इनके साइज पे डिपेंड करता है। साइज जैसे जैसे बढ़ता है वैसे वैसे इसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है। इसका मतलब ये हो जाएगा कि आयोडीन इज़ ग्रेटर देन हो जाएगा आपका ब्रोमीन, और इज़ ग्रेटर देन हो जाएगा क्लोरीन, और इज़ ग्रेटर देन हो जाएगा फ्लोरीन, ठीक है ना। फ्लोरीन का बॉइलिंग पॉइंट जो आता है वो minus one eighty eight degree Celsius आता है, क्लोरीन का माइनस थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस आता है, ब्रोमीन का 58.8 डिग्री सेल्सियस आता है और आयोडीन का 184 डिग्री सेल्सियस आता है। तो आपको समझ में आ रहा है कि बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर जो होगा वो यहाँ पर यही हो जाएगा कि आई का सबसे ज़्यादा होगा और एफ का सबसे कम होगा, ठीक है ना। इसके बाद electron affinity की अगर मैं बात करूं तो electron affinity में आपको याद आ रहा है कि अगर आपके पास में F, C L, B R और आई है, थोड़ा मैं सही कर दूं, एफ है, सी एल है, बी आर है और आई है, तो ये आपको याद आ रहा है सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, ये थर्ड पीरियड का एलिमेंट है, ये फोर्थ पीरियड का है और ये फिफ्थ पीरियड का एलिमेंट है। और electron affinity थर्ड पीरियड की जो होती है वो सेकंड पीरियड से ज़्यादा होती है। क्यों? ये बहुत ही एक कॉमन क्वेश्चन है, आपको याद आ रहा होगा कि fluorine is more electronegative than chlorine but electron affinity of chlorine is greater than fluorine. दोनों अलग कॉन्सेप्ट हैं और उनको जो है कंफ्यूज करने के लिए आपको एक क्वेश्चन दिया जाता है।
तो यहाँ पर आपको समझ में आता है कि भाई थर्ड पीरियड जो है उसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा होता है और जो सेकंड पीरियड उसका साइज़ थोड़ा छोटा होता है, और छोटे होने की वजह से जो एंटरिंग एटम है, electron है, उसको रिपल्सन ज़्यादा मिलता है, और जबकि थोड़ा सा बड़ा होने से एंटरिंग electron आसानी से एंटर करता है। इसी वजह से थर्ड पीरियड जो है उसकी electron affinity सेकेंड पीरियड से ज़्यादा होती है। मतलब यहाँ सीक्वेंस जो आता है वो chlorine is greater than fluorine is greater than bromine is greater than iodine आता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर electron affinity का ऑर्डर ये है, ठीक है। उसके बाद आता है क्या, D option, electron, sorry atomic radius. तो आपको समझ में आता है कि जैसे जैसे शेल बढ़ता है वैसे वैसे एटॉमिक रेडियस जो है वो बढ़ती जाती है, कुछ एक्सेप्शन को छोड़ के एल्यूमिनियम, गैलियम वगैरह इन सबको, ठीक है। बट हम चूँकि halogen की बात कर रहे हैं तो decreasing order of atomic radius है, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको समझ में आ गया कि आंसर सी जो होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा।